ये आज का जो है 28 दिसंबर का ये फ़र्स्ट शिफ्ट का जो है एनालिसिस है, ठीक है। जनरल नॉलेज के क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, पीएनबी का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वो है न्यू दिल्ली में, ठीक है। मैंने पहले से ही लिख के यहाँ पर रख दिया है कि वीडियो थोड़ा सा लंबा ना हो और कम समय में आपको अधिक से अधिक क्वेश्चन देखने को मिला। फिर उसके बाद से पूछा था यंगेस्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन है, वो नीलम संजीव रेड्डी हैं। एक क्वेश्चन पूछा है स्वराज मेरा जन्म से अधिकार है, ये किसने बोला था, ठीक है, तो बाल गंगाधर तिलक, ठीक। माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ पूछा है, वो भी सबको पता है, सत्या नडेला।
नेक्स्ट पूछा है कि कुंडल कुलम जो न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पे है, तो ये है तमिलनाडु में। तो न्यूक्लियर प्लांट से रिलेटेड जो क्वेश्चन आप देख लीजिएगा।
दूसरा पूछा है कि कोविड केयर ऐप, ठीक है, ये किस राज्य ने शुरुआत किया है, तो आंध्र प्रदेश, सॉरी अरुणाचल प्रदेश जो है इसका सही जवाब है। फिर उसका से बड़ा लाचा दर्रा, ठीक है, तो ये पासेस से है, ये है हिमाचल प्रदेश में। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 जो है वो गुवाहाटी में हुआ था, तो ये करंट अफेयर से रिलेटेड है। उसके बाद से पूछा है लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे ये कहाँ है, ये जो है एन एच फोर्टी फोर जो है ये लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे है। फिर डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल ये पूछा है, ये बहुत बार प्रीवियस ईयर में भी आया हुआ क्वेश्चन है, वाटसन एंड क्रिक। फिर उसके बाद चिकनकारी जो है किस शहर का, मतलब किस शहर का ये फेमस है, तो ये कपड़ा जो है बुनने की ये कला है चिकनकारी, ठीक है, तो लखनऊ का ये फेमस है। देश बंधु टाइटल ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, सी आर दास। शारदा एक्ट, हाँ सबसे पहली बात जो है शारदा एक्ट, इस समय जो चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रिक्शन एक्ट, मतलब जो बाल विवाह पे थोड़ा संशोधन की बात हो रही थी, तो ये करंट अफेयर से रिलेटेड था, लेकिन ये पहले शारदा एक्ट जो है ये पहले का क्वेश्चन है, तो इसलिए जो है ये पूछ लिया, इससे रिलेटेड था, तो ये चाइल्ड मैरिज एक्ट से रिलेटेड है। फिर पूछा है टोटल रामसर साइट जो है कितने हैं टोटल इंडिया में, वेटलैंड जिसे आर्द्र भूमि कहते हैं, ठीक है, जो है 42, ठीक है, इसका सही जो 42। फिर उसके बाद से current governor of Bihar, governor जो है बिहार के कौन है, राज्यपाल फागू चौहान इस समय के गवर्नर हैं, तो गवर्नर से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ रहा है। हिस्ट्री में देखिए बंगाल विभाजन कब हुआ ये पूछा है, तो 1905 इसका सही जवाब है। और किसके काल में हुआ था, तो लॉर्ड कर्जन के काल में हुआ था। एटम की खोज किसने की ये पूछा है। लाफिंग गैस जो है कौन होती है उसका नाम पूछा है। नींबू का पीएच पूछा है। यूनिट ऑफ डिस्टेंस, ये सभी आसान क्वेश्चन है। साउंड कौन सी वेव है ये देख लीजिए पूछा है। रबर और स्टील में किसकी इलास्टिसिटी ज़्यादा है, तो आप समझ जाइए स्टील की इलास्टिसिटी ज़्यादा है, रबर की इलास्टिसिटी ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो ये भी प्रीवियस ईयर में से क्वेश्चन है। इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट क्या है ये भी प्रीवियस ईयर में आया हुआ है। फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर ये भी ये भी जो है प्रीवियस ईयर में आया हुआ है। तो मैं देखिए जो करंट अफेयर्स के क्वेश्चन को छोड़ दिया जाए तो मतलब जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं उसमें 90 परसेंट से अधिक क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन हैं। तो मैं कई बार जोर देता हूँ कि आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जरूर करिए, और आपको एक आध दो क्वेश्चन नहीं भी आता है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको सी बी टी वन क्वालिफाई करना है बस, ठीक है, इसमें आपका टॉप नहीं करना है, ठीक है। तो क्वालिफाई भर करने के लिए आप सिर्फ प्रीवियस ईयर पर पेपर जो है पढ़ लेंगे तो आपका क्वालिफाई हो जाएगा। बल्कि आपको करंट अफेयर ध्यान देना जरूर है। बुक से रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है, एक क्वेश्चन शायद आया हुआ था कि सुषमा स्वराज को जो है मरणोपरांत कौन सा जो है कि सम्मान किया दिया गया है उनको, तो पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। तो वो क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर से रिलेटेड है, तो वो करंट अफेयर जितना ज़्यादा से ज़्यादा पढ़े रहेंगे वो आपके लिए हेल्पफुल होगा। एक मैथ से क्वेश्चन कुछ देख लेते हैं। मैथ्स का जो है देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे मुझे मिला है, मूलधन दिया हुआ है चौबीस सौ, एस I simple interest दिया है छः सौ चालीस, चार साल का समय दिया हुआ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा हुआ है, तो चार साल का जो है सिंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है तो चार से डिवाइड कर देंगे तो एक सौ साठ आ जाएगा, ठीक है। अब एक सौ साठ पता चल गया तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है, तो एक सौ साठ जो है चौबीस सौ का कितना परसेंट है ये भी आप निकाल लेंगे तो भी रेट ऑफ परसेंट निकल जाएगा, क्योंकि एक साल का आपने जो है कि साधारण ब्याज निकाल लिया है, तो एक सौ साठ जो है चौबीस सौ का कितना परसेंट है, परसेंटेज निकाल लीजिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल गया। दूसरा क्वेश्चन पूछा है, एक रेक्टेंगल दिया हुआ है, लंबाई और चौड़ाई का जो रेशियो दिया हुआ है, परिमाप दिया है अड़तालीस सेंटीमीटर, तो एरिया पूछा है रेक्टेंगल का। तो देखिए परिमाप क्या होता है, दो कोष्टक में दो ब्रैकेट में लंबाई धन चौड़ाई दिया हुआ है, तो लंबाई और चौड़ाई का रेशियो दो एक तीन दिया हुआ है, तो अगर दो एक तीन हो गया और तीन दूना छः एक्स ले लेते हैं, छः एक्स की वैल्यू जो है फोर्टी एट दिया हुआ है, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई आठ, आठ पता चल गया। पूछा है कि रेक्टेंगल का एरिया क्या होगा, तो एरिया लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, दो एक कम एक, ठीक है, तो ये हो जाएगा दो गुणे आठ, ठीक है, सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इसलिए मैं जल्दी कर दे रहा हूँ। तीसरा क्वेश्चन पूछा है फाइंड स्मॉलेस्ट नंबर जिसमें जो है पंद्रह, पच्चीस और अट्ठाईस से भाग दिया जाए तो आठ शेष बचे। तो ये भी सिंपल क्वेश्चन है, तीनों का एलसीएम निकाल के उसमें आठ जोड़ दीजिए, वो आपका आंसर हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक यहाँ पे बेलन दिया हुआ है आपको, कह रहा है कि इसका कर्व सरफेस एरिया जो है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है पाँच सौ अट्ठाईस दिया हुआ है, हाइट इसकी चौदह सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो वॉल्यूम आपका पूछा है, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का आपको फार्मूला पता होना चाहिए, होता है टू पाई आर एच, ठीक है। टू पाई आर एच में यहाँ से इसका वैल्यू दिया हुआ है फाइव टू एट, यहाँ पे आप क्या करेंगे हाइट के वैल्यू रख देंगे तो रेडियस यहाँ से निकल जाएगा, रेडियस निकल गया तो आप वॉल्यूम निकाल सकते हैं पाई आर स्क्वायर एच के फार्मूले में रख करके। तो ये भी सिंपल है। पांचवा क्वेश्चन है एक्स प्लस वाई की वैल्यू साठ दिया हुआ है, एच सी एफ जो जिसे एच सी एफ जो है वैल्यू बारह दिया हुआ है, एल सी एम बहत्तर दिया हुआ है। पूछा है one upon x plus one upon y, तो ये भी सिंपल क्वेश्चन है, one upon x plus one upon y को क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं एक्स वाई हो जाएगा एक्स प्लस वाई, ये वैल्यू आपको फाइंड करनी है। एक्स प्लस वाई की वैल्यू साठ दिया हुआ है, एक्स इंटू वाई की वैल्यू क्या हो सकती है, कोई दो संख्याएं उनका गुणनफल जो होता है वो उनके एच सी एफ और एल सी एम के गुणनफल के बराबर। ये भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन है, कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है यहाँ पे छः क्वेश्चन में से जिस तरह के इस टाइप के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए न हो। मैं बार बार ये जोर देता हूँ कि आपको कोई भी अलग से बहुत हार्ड टॉपिक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। प्रीवियस ईयर पेपर जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करेंगे, उसमें जो भी पोर्शन आपका वीक है वो सॉल्व करिए, उससे ही रिलेटेड आपको क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलेगा। एक्स वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, एच सी एफ और एल सी एम का गुणा कर दीजिए तो बारह गुणे जो है बहत्तर यहाँ पे हो जाएगा, और यहाँ पे जो वैल्यू है one upon x plus one upon y इसकी वैल्यू आपको निकल जाएगी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है छठा नंबर देखिए, ए बी सी और तीन संख्या है, इनका रेशियो दिया है दो तीन और चार, तीनों का सम दिया हुआ है 120, पूछा है बी का मान ज्ञात करिए, ये भी बहुत ही सिंपल है। दो तीन और चार का जो ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन दो पाँच चार नौ, ठीक है, नौ हो गया। और इनमें मल्टीप्लाइंग फैक्टर अगर एक्स मान लेते हैं उसकी वैल्यू 120 दिया हुआ है, तो एक्स की वैल्यू 120 अपॉन नाइन करके निकाल लेंगे एक्स की वैल्यू। तो बी की वैल्यू निकालना होगा तो बी की जगह पर रेशियो क्या है, थ्री है, तो थ्री एक्स इसमें मल्टीप्लाइंग फैक्टर जो एक्स यहाँ पे निकाले होंगे वो यहाँ पे रख देंगे, तो ये इसकी वैल्यू निकल जाएगी। तो इसी तरह से मैथ्स में भी क्वेश्चन है, कोई भी ऐसा क्वेश्चन मुझे सुनने को नहीं मिल रहा है कि बहुत ही ज़्यादा नया है, बहुत इनोवेटिव है या फिर बहुत कठिन क्वेश्चन है। सब सिंपल क्वेश्चन मैथ में भी आ रहे हैं। करंट अफेयर ही बस आपको पोर्शन है जो आपको नया पढ़ाना है, बाकी सारे पोर्शन जो है आपको प्रीवियस ईयर पेपर में से मिल जाएगा। साइंस का भी हर एक क्वेश्चन मिल जाएगा। एक आध क्वेश्चन अगर आपको नहीं भी मिलता है तो आप छोड़ दीजिए, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, आपका सौ क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। सौ में से आप अगर एट्टी या सेवेंटी क्वेश्चन भी करते हैं तो ये कम नहीं है। एट्टी क्वेश्चन भी करते हैं, बीस क्वेश्चन छोड़ने लायक क्वेश्चन डिफिकल्ट तो होते ही होते हैं, ठीक है। तो अगर छोड़ भी देते हैं कोई बड़ी बात नहीं है, आपका क्वालिफाई हो जाएगा C B T one. Thank you दोस्तों, ऑल द बेस्ट.